अंगीठी की आख सेकना पड़ा दमपत्ती को भरी गवा बैठे दो साल के बच्चे की जान क्या है पूरा मामला जानने के लिए बने रहें वीडियो के अंत तक नमशकार स्वागत है आप सब का सिटी वेब न्यूज में पंजाब में पढ़ रही कडाके की ठंड के चलते बीते मंगलवार की रात समराला के नागरा गाउं में अंगीठी ने दो वर्शिय मासूम की जान ले ली वहीं पती पतनी की हालत भी बिगड़ गई हाथसा बीते मंगलवार की रात करीब नो बजे हुआ अनमौलक सिंग उम्र 27 वर्शिय अपनी पतनी सुमन प्रीत कोर और दो साल के बेटे अर्मान के साथ खाना खाने के बाद थंड लगने पर कमरे में अंगीठी सेखने लगे लेकिन उन्हें क्या पता था कि इस अंगीठी से वे कुछ देर की गरमाहट तो पालेंगे लेकिन इसके एवज में वे अपने बच्चे की जान से हाथ दो भेटेंगे कुछ देर बाद अंगीठी से कमरे में जहरीली गैंस बन गई जिसने तीनों लोगों को अपनी चपेट में ले लिया और सभी की हालत बिगड़ने लगी घटना की जानकरी जब आसपास के लोगों को हुई तो बंद कमरे में बेहोशी की हालत में पड़े परिवार के तीनों सदस्यों को बाहर निकाला गया लेकिन तब तक दो साल के अर्मान की मोत हो चुकी थी पुलिस भी मोके पर पहुँची और सभी को समराला के सिविल अस्पताल ले जाया गया जहां डोक्टरों ने बच्चे को मृत घोशित कर दिया प्रारंभी कुपचार के बाद पती पतनी को चंडी गड़ में रैफर कर दिया गया समय पर इलाज मिलने से सुभा तक पती पतनी की हालत में सुधार हो गया लेकिन अपने बच्चे की मोत के सदमे से वे अभी तक उभर नहीं पा रहे हैं ऐसे चोर राओ वरिंदर सिंग ने कहा कि जैसे ही उन्हें सूचना मिली वे मोके पर पहुँचे घर में दमपत्ती की हालत गंबीर थी बच्चा भी होश में नहीं था लेकिन जब तक उसे अस्पताल ले जाया गया तो डोक्टरों ने बच्चे को मृत करार कर दिया इस खबर से जोड़ी अपनी राए हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा फिलहाल के लिए बस इतना ही देश परदेश से जोड़ी हर छोड़ी बड़ी खबर जानने के लिए बने रहे हैं सिटी वैब न्यूस पर